नर्सरी जा रहे हो और कितने भी पौधे आपको हेल्दी नज़र आए, सुंदर नज़र आए, लेकिन आपको गलती से भी वे पौधे नहीं लेने हैं। उन्हीं में से कुछ पौधे मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्यों नहीं लेने हैं वो भी बताऊँ। नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप नर्सरी जा रहे हैं या बिगनर है, पौधे लेने की सोच रहे हैं, ये वाला जो पौधा है सिंगोनियम का पौधा है, इसमें बहुत सारी वैरायटी आती हैं, अलग अलग कलर में, यानी अलग अलग कलर की पत्तियों वाले प्लांट आते हैं। ये आपको नर्सरी में बिल्कुल ही हेल्दी नज़र आएगा, छोटे छोटे पोट में लगे हुए डेढ़ सौ रुपये तक का ये प्लांट आपको मिलता है। लेकिन आपको ये प्लांट बिल्कुल भी नहीं लाना है, क्योंकि अभी दिसंबर लास्ट चल रहा है और पूरे ही जनवरी ठंड पड़ेगी और ठंड के मौसम में ये जो प्लांट है ये डोरमेंसी में चला जाता है, यानी इसकी जो पत्तियां हैं वो पीली होके सूखनी नज़र आती हैं। अगर आपको कहीं से कटिंग मिल जाती है तो कटिंग को आप पानी में रख के ग्रो कर सकते हैं, बट अभी गलती से भी ये पौधा मत लाए। सेकंड जो हमारा पौधा है ये है मिनी चांदनी। मिनी चांदनी भी आपको नर्सरी में बहुत ही हेल्दी नज़र आएगा और कहीं-कहीं आपको फ्लावर भी नज़र आएंगे, क्योंकि जो नर्सरी वाले जो खाद डालते हैं और झुंड में पौधे रखते हैं तो उनके पौधे वहाँ पे हेल्दी नज़र आते हैं। लेकिन जैसे ही हम इन पौधों को घर पे लाते हैं तो ये ऐसे सूखते चले जाते हैं। और ये वाला जो पौधा है अभी डोरमेंसी में चला जाता है, क्योंकि सर्दियों में ये पौधे ऐसे ही रहते हैं और जैसे ही मार्च वाला मंथ आएगा तभी ये अच्छे ग्रोथ पे भी होंगे, फ्लावर भी देंगे। थर्ड हमारा जो प्लांट है ये है अपना वांडरिंग जू। वांडरिंग जू भी सर्दियों में सूखता नज़र आएगा आपको। अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो नर्सरी में आपको ये हेल्दी नज़र आएगा, बट अगर आप इसको लाने की सोच रहे हैं तो भूल के भी इसको मत लाएं। वैसे ही अगर आपको कहीं से कटिंग मिलती है तो आप कटिंग के ज़रिए लगा तो सकते हैं इसको, बट ये आराम से नहीं लगेगा, थोड़ा सा टाइम लेगा। बट आपको अगर कटिंग लगानी है तो कटिंग लगा के आप छोड़ दें, पंद्रह बीस दिन तक उस कटिंग को आप हिलाए डुलाए नहीं, तभी आपकी कटिंग लगेगी। अगर आपको ये प्लांट लाना है तो आप मार्च में या फरवरी के लास्ट में आप ले सकते हैं, इसको भी अभी नर्सरी से मत लाएं। जो फोर्थ प्लांट है हमारा ये है अपना सॉन्ग ऑफ इंडिया। ये भी नर्सरी में आपको बहुत ही हेल्दी नज़र आएगा। इसकी और भी बहुत सारी वैरायटी हैं, बिल्कुल ग्रीन पत्तियों वाला भी आता है और ये ऐसे बिल्कुल ही पत्तियां इसकी खूबसूरत होंगी, लेकिन इसको भी आप नर्सरी से अभी दिसंबर में या फिर जनवरी में मत लाएं, क्योंकि दो महीने बहुत ज़्यादा सर्दियां पड़ेंगी और सर्दियों में कम ग्रोथ भी करता है और इसकी जो पत्तियां हैं वो भी सूखती नज़र आएंगी। इसको पानी भी कम देना होता है। तो ये पौधा आपको वहाँ पे हेल्दी तो नज़र आएगा, बट आपको गलती से भी इस पौधे को नहीं लाना है। ये जो पौधा है इसको लाने का सही टाइम आप फरवरी के लास्ट में ला सकते हैं या मार्च में ला सकते हैं, या बारिश वाले मौसम में तो आप कोई भी पौधा ला सकते हैं। तो ये सॉन्ग ऑफ इंडिया भी देखने में खूबसूरत लगेगा आपको वहाँ पे।
बट आप इसको मत लाएं। अभी का जो मौसम है वो इसका डोरमेंसी वाला मौसम है, अभी कोहरा पड़ेगा तो ये थोड़ा थोड़ा सूखता नज़र आएगा। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है ये है टर्टल वाइन। टर्टल वाइन की भी बास्केट बहुत सारी आपको वहाँ पे नज़र आएंगी और आपके घर में भी अगर टर्टल वाइन है तो आप उसकी कटिंग लगाते रहें, ये सूखेगा नहीं। तो देखिए ये टर्टल वाइन का भी डोरमेंसी का पेड़ है। अगर आप न्यू गार्डनर हैं, आपको नहीं पता कि ये कौन से मौसम में लगाया जाता है, कौन से मंथ में लगाया जाता है, कब इसका डोरमेंसी पेड़ रहता है, तो आप इस पौधे को मत लाएं। आप इसको मार्च में ला सकते हैं या कहीं से कटिंग मिल जाती है तो उस कटिंग को ही लगा लें। और ये मेरा देखो नीचे से अच्छे से ग्रोथ करता हो रहा है और ये ऊपर वाली जो वाइन है सभी सूख गई हैं, क्योंकि सर्दियों में ये सूखता नजर आएगा। इस पौधे को भी आप बिल्कुल भी मत लाएं। और ये वाला जो पौधा है ये मैंने कटिंग से ही लगाया था, तो इसकी कटिंग लगाती रहती हूँ तभी ये मेरा हेल्दी है। तो इस गमले में देखो यहाँ इसकी जो वाइन है वो कितनी हेल्दी है और ये बढ़ रही हैं, लेकिन जैसे ही कोहरा पड़ेगा थोड़ी थोड़ी ये भी सूखती नजर आएंगी। तो इसको आप नर्सरी से बिल्कुल भी मत लेके आएँ। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है ये है पर्पल हार्ट। पर्पल हार्ट भी नर्सरी में आपको चालीस पचास रुपए का छोटा प्लांट मिलता है, लेकिन वहाँ पे आपको ये हेल्दी नज़र आएगा और छोटे छोटे पोट में लगा हुआ मिलता है। लेकिन आप इसको बिल्कुल भी मत लाए। अभी का जो टाइम है इसका डोरमेंसी है और इसकी जो पत्तियां हैं वो ऐसे सूखती चली जाती हैं। कई बार तो इसकी जो स्टेम है वो भी गल के टूट जाती है, तो ऐसी हो जाती हैं, देखो हाथ लगाते ही टूट जाती है। तो मैंने ये प्लास्टिक बोतल में ही लगाया हुआ है। अगर आपको कटिंग मिल जाती है तो कटिंग आप लगा सकते हैं, कटिंग इसकी लग जाती है। लेकिन अगर आप नर्सरी में इसके लिए पैसा खर्च कर रहे हैं तो अभी बिल्कुल भी मत करें। वैसे तो ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, पर्पल कलर का है और ग्रीन प्लांट के बीच में रखने से गार्डन सुंदर भी लगता है। और एक बार आने के बाद दोबारा तो इसको लाने की आवश्यकता नहीं होगी, लेकिन अभी दिसंबर/जनवरी में इसको बिल्कुल भी मत लाएं। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है ये है रियो का। रियो भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, आपको नर्सरी में बहुत ही प्यारा नजर आएगा, कलरफुल नजर आएगा। ग्रीन और पर्पल इसका शेडेड है। देखो इसकी जो पत्तियां हैं ऊपर से ग्रीन होती हैं और नीचे से ऐसे पर्पल होती हैं। तो इसको भी अभी आप दो महीने बिल्कुल भी मत लाए, आप मार्च में इसको ला सकते हैं या फिर फरवरी लास्ट में। तो ये वाला जो पौधा है इसकी भी जो पत्तियां हैं वो सूखती नज़र आती हैं। और अगर किसी के पास ये पौधा है तो इसमें पानी बिल्कुल ही कम ही डाले, वरना इसकी जो पत्तियां हैं वो ऐसे सूख सूख के प्लांट ख़राब हो जाता है। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है ये है अपना विक्टोरिया प्लांट। इसको कॉर्न प्लांट भी बोलते हैं, इसको ड्रेसिना भी बोलते हैं। तो ड्रेसिना की भी बहुत सारी वैरायटी आती हैं, तो ड्रेसिना को भी अभी आप रहने दें, नर्सरी जा रहे हैं तो इस पौधे को भी मत लेके आए। इसको आप अगर मानसून सीजन में लाएंगे तो ये बेस्ट रहता है। ये वाले जो पौधे हैं ये परमानेंट पौधे हैं, दसों साल आपके गार्डन में बने रहते हैं। ये मेरा पौधा जो है छः साल का है, ये काफ़ी बड़ा है और एक ही प्लांट मैंने लिया था और उसी से मैंने दो प्लांट बना लिए हैं। ये कटिंग से बना हुआ ही प्लांट है, तो इसको भी आप दो महीने के लिए रहने दें। इस प्लांट को भी आप नर्सरी से अभी मत लेके आएँ।
और नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है, ये है डेविल्स बैकबोन। तो ये भी आपको नर्सरी में तो हेल्दी नज़र आएगा, लेकिन अगर आपने किसी के घर में देखा है तो आप देख सकते हैं इसकी जो पत्तियाँ हैं वो पीली होकर झड़ जाती हैं और ये बिल्कुल ही सूखता नज़र आता है। तो इसका भी डोरमेंसी पीरियड है, इसको भी आप नर्सरी से बिल्कुल भी मत लेके आए, अभी इसको रहने दें और जब हमारी गर्मियाँ शुरू होएंगी तो आप मार्च में इसको ला सकते हैं। आप उसके बाद तो इसको कटिंग से भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा पौधा है ये है अपना मैक्सिकन पिटूनिया। तो ये मैक्सिकन जो पिटूनिया है इसमें बहुत सारी वैरायटी आती हैं। ये वाला जो मेरा पौधा है इसमें देखो ये छोटे-छोटे पहले गर्मियों में फ्लावर आए थे और अभी देखो इसमें बीज बनने शुरू हो गए हैं। तो ये बीज से भी बन जाता है और अभी ये पौधा डोरमेंसी में है। तो नर्सरी में अगर आपको कहीं ये पौधा नज़र आए, इसमें पिंक कलर के फ्लावर आते हैं, लाइट पिंक, और मेरे पास डार्क पिंक भी है। तो पूरी गर्मियाँ ये फ्लावरिंग देता है, लेकिन अभी सर्दियों में इसको भूल के भी मत लेके आए। वैसे ही अगर आपको कहीं से शीड मिल जाए तो आप इसको शीड से ग्रो कर सकते हैं मार्च वाले मंथ में। ये देखो ये पर्पल वाला है और ये मेरा देखो ऐसा सूखता नज़र आता होगा आपको, और सूखा हुआ भी है और छोटे-छोटे नीचे बेबी प्लांट भी निकले हुए हैं। तो इसको भी आप नर्सरी से भूल के भी मत लेके आए, ये भी आपको वहाँ पे थोड़ा सा हेल्दी नज़र आएगा, तो इसको भी आप मत लें। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है ये है अपराजिता का प्लांट। अपराजिता का प्लांट अभी भी फ्लावरिंग देता है और कईयों के घरों में भी देता है फ्लावरिंग। और ये वाला जो प्लांट है देखो मेरे भी फ्लावरिंग होती रहती है इस प्लांट पे। एक बार ये सूख गया था, फिर मैंने मैंने इसको अच्छे से प्रून कर दिया तो दोबारा से इसमें फ्लावरिंग शुरू हो गई। और एक बार मैंने इसमें खाद भी डाली थी, तो खाद भी मैं किचन वेस्ट से बनी हुई लिक्विड फर्टिलाइज़र इसमें डालती रहती हूँ, तो इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। तो इस पौधे को भी आप मत लाएं। ये वाला जो पौधा है शुभ माना जाता है, कहीं शुभ के चक्कर में आप इस पौधे को ले आए और आपका पौधा जल्दी ही पत्तियाँ गिरा देगा, सूख जाएगा। अगर आपको ये पौधा लेना है तो आप मार्च में लें और या फिर इसको बीज से लगा लें। मार्च वाले मंथ में अगर आपके पास कहीं से सीड मिल जाते हैं तो इसको सीड से आप लगा सकते हैं, आराम से पंद्रह दिन के अंदर आपका पौधा उगाएगा। तो ये पौधा भी अगर आपको नर्सरी में हेल्दी नज़र आए, फ्लावरिंग से भरपूर नज़र आए, फूलों से भरपूर नज़र आए तो आप बिल्कुल भी मत लें। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है ये है गोरी चोरी का प्लांट, इसको टिकोमा भी बोलते हैं। मेरा जो ये प्लांट है ये थोड़ा सा सूखा सूखा हो गया है क्योंकि ये डोरमेंसी में है, लेकिन अगर आप नर्सरी में जाएंगे तो इस पर आप ढेरों फ्लावरिंग देखेंगे, क्योंकि वो जो है नर्सरी में पौधे बहुत ही हेल्दी नज़र आते हैं, वो अलग ही तरह से उनकी केयर करते हैं, खाद डालते हैं और प्लांट्स के बीच में वो हेल्दी नज़र आते हैं। और ये वाला जो प्लांट है ये इसमें रेड फ्लावर आते हैं। तो ये तो मेरा इसमें थोड़ा सा मैंने पानी भी कम डाला है, पानी देखो मैंने दो दिन से पानी नहीं दिया है, तो ये भी डोरमेंसी में है। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है ये है अपना सफलेरा। सफलेरा को भी आप मत लेके आएँ क्योंकि ये भी वहाँ पे आपको बहुत ही घना और हेल्दी और खूबसूरत पत्तियों वाला नज़र आएगा।
जैसे हमारा जो क्रोटोन होता है, क्रोटोन का भी आप अभी इग्नोर करें, उसको भी आप नर्सरी से मत लेके आए, क्योंकि लाते ही वो जैसे ही आप लगाएँगे उसकी सारी पत्तियाँ टूट जाएँगी। जैसे इसकी गिर रही हैं पत्तियाँ अभी ठंड के मौसम में, तो दो महीने के लिए इन पौधों को आप इग्नोर करें। अभी अगर आपको कुछ लेके आना है तो आप विंटर वाले जो प्लांट हैं वो लेके आ सकते हैं, लेकिन वो परमानेंट नहीं होते हैं। अगर आपको परमानेंट बनाने हैं तो उनको सेव करना होएगा। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है ये लिली का ऐसे इन पौधों को भी आप इग्नोर करना। फिर नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है ये है स्पाइडर प्लांट। ये वाला प्लांट भी आपको वहाँ पे बहुत ही हेल्दी नज़र आएगा, लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप दो महीने इनको इग्नोर करेंगे तो ये भी आपका ख़राब नहीं होएगा। अगर आप बाद में इस पौधे को लेंगे तो सही रहेगा। वैसे तो ये धीरे धीरे ग्रोथ करता रहता है। और ये वाला जो सांता क्लोज है मैंने कल बनाए थे और एक वीडियो भी शेयर की है, इससे पहले जो मैंने वीडियो डाली है वो सांता क्लोज वाली है। ये प्लास्टिक बोतल से मैंने बनाए थे और इसमें मैंने देखो मिट्टी भर के भी लगा सकते हैं आप प्लांटर वैसे, और मैंने तो इसमें ये गमला रखा हुआ है। तो देखो ये जो सांता क्लोज है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी। और ये जो वीडियो डाल रही हूँ, सॉरी ये जो वीडियो है इससे पहले वाली जो वीडियो मैंने डाली है उसी में मैंने ये बना के दिखाया हुआ है। तो ऐसे भी आप डीआईवाई कर सकते हैं। वैसे कबाड़ से जुगाड़ तो मेरे गार्डन में भरा ही पड़ा है, आप देख सकते हैं। और ये वाला जो है ये है चांदनी का प्लांट। ये जो हमारा मिनी चांदनी जो होता है, जो देसी टाइप का होता है, बीस तीस में मिल जाता है। ये भी हेल्दी नज़र आता है, इसको भी आप इग्नोर करें, मत लेके आए। फ्रेंड्स प्लांट्स तो बहुत सारे होते हैं, खूबसूरत पत्तियों वाले प्लांट होते हैं, लेकिन अभी दो महीने के लिए आप वो पौधे मत लेके आए। आपको वहाँ पे खूबसूरत तो नज़र आएंगे और खूबसूरत नज़र आएंगे तो आप लालच में आके उन पौधों को खरीद लेंगे, लेकिन आपका ही नुकसान होएगा, क्योंकि अभी सर्दियाँ अभी ज़्यादा हुई नहीं है। एक महीना सर्दियों का खूब पड़ेगा और हमारे प्लांट्स पे इनका असर पड़ेगा, इसलिए आपको ऐसे पौधे नहीं लेने हैं। और जेड को भी अगर आप इग्नोर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बट अगर आपने ले लिया है इस पौधे को तो आप इसको थोड़ा सा बचा के रखें सर्दी से और धूप ज़रूर लगाएं।
फ्रेंड्स जो गार्डनिंग करते हैं उनको तो पता होता है कि कौन से पौधे लाने हैं विंटर में, कौन से समर में लाने हैं। लेकिन कई बार क्या होता है विंटर में ही हम समर वाले उठा लाते हैं और फिर, फिर लाते ही ऐसे ही ख़राब हो जाते हैं, पत्तियाँ गिरनी शुरू हो जाती हैं। तो उन्हीं के लिए जानकारी थी, और जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।